हेलो स्टूडेंट्स, आज हम अपने इस वीडियो में पढ़ेंगे respiratory system of Periplaneta americana, यानी कि कॉकरोच के श्वसन तंत्र के बारे में पढ़ेंगे। कॉकरोच में जब हम बात करते हैं तो इसमें जो रुधिर परिसंचरण तंत्र होता है वो थोड़ा सा कमज़ोर होता है, तो उसकी कमी को पूरा करने के लिए इनका रेस्पिरेटरी सिस्टम जो है वो बहुत ज़्यादा डेवलप्ड होता है। और ये जो कॉकरोच होता है इसका जो ब्लड होता है वो कलरलेस होता है, that means इसके अंदर कोई भी रेस्पिरेटरी पिगमेंट नहीं होता है जो कि ऑक्सीजन को कैरी करता है। जैसे हमारे अंदर हीमोग्लोबिन होता है और इस कारण कलर जो है ब्लड का वो रेड होता है, ये कलरलेस होता है क्योंकि इसके अंदर कोई रेस्पिरेटरी पिगमेंट नहीं होता है। इस वजह से इनका श्वसन तंत्र जो है वो बहुत अच्छे से डेवलप होता है और जो ऑक्सीजन है, जो एयर है, वो डायरेक्टली टिश्यू को ट्रांसफ़र कर जाती है। किसके थ्रू? ट्रैकियल सिस्टम के थ्रू। रेस्पिरेटरी सिस्टम जो कॉकरोच का होता है उसमें तीन मुख्य पार्ट होते हैं। एक स्टिग्माटा होता है जिसे हम स्पायरिकल बोलते हैं, एक ट्रैकिया होता है और एक ट्रैक्यूल्स होता है। अब हम इसके बारे में डिटेल में पढ़ लेते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे स्टिग्माटा और स्पायरिकल्स के बारे में। जो इनकी मुख्य श्वास नली होती है, जो ट्रैकियल ट्रंक होता है, वो सेगमेंट वाइज जो है कम्युनिकेट करता है बाहर से, एक्सटीरियर से। कितने टेन पेयर्स ऑफ ओपनिंग होती है, बाहर की तरफ ओपनिंग होती है और उन्हें हम क्या बोलते हैं? स्टिग्मेटा बोलते हैं। उन्हें हम क्या बोलते हैं? स्टिग्मेटा या स्पायरिकल भी बोलते हैं। और ये दस जोड़ी होते हैं और जो शरीर के बाहरी सतह पर खुलते हैं। अब ये दस जोड़ी कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? पहले दो जो सेगमेंट्स होते हैं वो थोरेसिक सेगमेंट्स में होते हैं, एक मेसोथोरेक्स के पास होता है और एक मेटाथोरेक्स में होता है। और अगर हम बेसिकली देखें तो एक जोड़ी जो होते हैं वो <clears throat> अग्र और मध्य खंड के बीच में होता है और दूसरी जोड़ी जो होता है मध्य और पश्चवक्षी खंडों के बीच में होता है। लेकिन कुछ साइंटिस्ट ये कहते हैं कि एक मेसोथोरेक्स में होता है और एक मेटाथोरेक्स में होता है। बचे हुए जो आठ पेयर्स हैं, क्योंकि दो पेयर थोरेसिक में हो गए <clears throat> sorry, अब आठ सेगमेंट्स जो बचे हैं वो होते हैं इसके एब्डोमिनल सेगमेंट्स में, यानी कि उदर के प्रथम जो आठ खंड होते हैं उसमें हर खंड में एक जोड़ी स्टिग्मेटा या श्वसन नली रंध्र या स्पायरिकल्स प्रेजेंट होते हैं। ये रंध्र जो है प्रत्येक खंड के दोनों लेटरल साइड पर पार्श्व में, यानी लेटरल साइड के ऊपर प्लूरा जो होती है, जो लोअर साइड होती है, वहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। स्पायरिकल्स जो होते हैं, जो कॉकरोच के स्पायरिकल्स जो होते हैं वो होलोन्यूमेस्टिक होते हैं एंड पॉलीन्यूमेस्टिक होते हैं। सारे स्पायरिकल्स में जो है एक वॉल्व लगा रहता है।
ठीक है, प्रत्येक दो जो ये स्पायरिकल्स होते हैं इसमें ऊपर की तरफ एक आवरण पाया जाता है जिसे हम क्या कहते हैं, जो कि धूल और कणों को अंदर जाने से रोकता है। कोमल क्यूटिकल का होता है। रंध्र के चारों ओर एक एन्युलर कटक पाया जाता है जिसे हम पेरिट्रीम कहते हैं और इसको बंद करने के लिए एक सरल सा इसमें कपाट पाया जाता है जो पानी की जो अनावश्यक हानि है उसको रोकता है और वायु के आवा आवागमन को नियमित रखने के लिए खुलता है और बंद होता रहता है। प्रत्येक जो रंध्र होता है, जो स्पायरिकल होता है, वो अंदर की ओर एक छोटी सी नली ट्रैकियल चैम्बर या एट्रियम में खुलता है। ये जो एट्रियम होता है ये आगे जा कर के ट्रेकिया के अंदर खुलता है। तो इस तरह से जो स्टिग्मेटा होता है ये दस होते हैं, दो थोरेसिक में होते हैं और आठ जो हैं वो पहले आठ एब्डोमिनल सेगमेंट्स में पाए जाते हैं। जो स्पायरिकल्स होते हैं इनके चारों ओर एक छल्लेदार पेरिट्रिम पाई जाती है और इसको बंद करने के लिए एक सिंपल सा एक कपाट होता है, यानी एक डोर जैसी कोई स्ट्रक्चर इसके अंदर पाया जाता है जो पानी की अनावश्यक हानि को रोकता है। दूसरा इसका स्ट्रक्चर होता है जिसे हम बोलते हैं ट्रैकिया या श्वास नलिकाएं। इनका जो रुधिर गुहिका में भी तिलचट्टे में जो रुधिर गुहिका होती है यानी कि जो हीमोसील होती है उसमें शाखित और बंद ट्रैकिया का एक जाल पाया जाता है, जैसा कि हम इस चित्र के अंदर देख रहे हैं। इसमें बड़ी बड़ी पैरेलल तीन जोड़ी श्वास ट्रैकियल ट्रंक यानी श्वास नली महावाहिनियाँ होती है और इनमें से जो एक जोड़ी होती है वो डॉर्सल होती है, डॉर्सल ट्रैकियल ट्यूब होती है, एक वेंट्रल होती है और एक लेटरल ट्रैकियल ट्यूब पाई जाती है। तो इस तरह से इसमें तीन जोड़ी अनुदैर्ध्य समानांतर, एक दूसरे के समानांतर होती है और अनुदैर्ध्य होती है। तीन कौन सी होती है? एक पृष्ठीय होती है डॉर्सल, एक अधरीय यानी वेंट्रल और एक जोड़ी जो है वो लेटरल होती है। इस तरह से इसमें तीन जोड़ी जो है वो श्वास नली पाई जाती है। ये जो महावाहिनियाँ होती है, ये जो अनुदैर्ध्य होती है, ये ट्रांसवर्स कमिशर्स के द्वारा परस्पर जुड़ी रहती है। इन श्वास नलियों का निर्माण जो है किससे होता है? जो बाहरी अध्यावरण, जो इंटेगुमेंट के जो इन्वेजिनेशन के रूप में होता है और इसकी रचना में एक बाहरी उपकला भित्ति होती है। जब हम इसका स्ट्रक्चर देखते हैं, राइट, ये वाला स्ट्रक्चर ऑफ ट्रेकिया, तो इसके अंदर जो बाहर की तरफ जो स्ट्रक्चर पाया जाता है, सबसे आउटर मोस्ट जो स्ट्रक्चर होता है, आ, क्योंकि ये इंटेगुमेंट के इन्वेजिनेशंस के रूप में बनती है, तो इसकी जो बाहरी उपकला भित्ति होती है और इसके अंदर काइटिनी क्यूटिकल से लाइन रहती है। क्यूटिकल आश्रित सर्पिल रूप से मोटा हो जाता है और इंटीमा बनाता है।
ये श्वास नलियों को चिपकने से रोकता है। जब तिलचट्टे के जल के अंदर हम उसका डिसेक्शन करते हैं तो ये नलियाँ जो होती है वो चमकीली चमकीली दिखाई देती है। तो इस तरह से जो इसके अंदर तीन श्वास नलियाँ, तीन जोड़ी श्वास नलियाँ पाई जाती है। ये श्वास नलियाँ जो होती है, इसका थर्ड इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, वो होता है ट्रैक्यूल्स या श्वास नलिकाएँ। अत्यंत बार शाखित होकर के और शाखाएँ आपस में मिल करके श्वास नलियाँ जो होती है, जो ट्रैक्यूल्स होती है, वो बहुत महीन हो जाती है और शरीर के सब भागों में प्रवेश कर जाती है। श्वास नली की अंतिम महीन शाखाएँ जो होती है वो ट्रैक्यूल्स कहलाती है, जो कि शरीर की प्रत्येक कोशिका के संपर्क में रहती है, ऑर्गन में जाती है और वो हर सेल के कांटेक्ट में रहती है। तो टर्मिनल सेल्स जो होती है जो भी होती है वो इंट्रासेल्यूलर ट्यूबुलर ब्रांचेस जो होती हैं, इन्हें हम बोलते हैं ट्रैक्यूल्स। ट्रैक्यूल्स किसकी बनी होती है? एक प्रोटीन होता है ट्रैकिन, इस प्रोटीन की बनी होती है और इसमें इंटीमा और टेनिडिया नहीं पाए जाते हैं। इसके अंदर एक फ्लूइड भरा रहता है ट्रैक्यूल्स के अंदर, जिसे हम बोलते हैं ट्रैक्यूलर फ्लूइड कहते हैं। और जो ट्रैक्यूलर फ्लूइड जो होता है वो वेरी करता है कि उस वक्त उसकी जो इंसेक्ट है, जो कॉकरोच है, उसकी मेटाबॉलिक एक्टिविटी जो है वो कैसी है, उसके अकॉर्डिंगली उसके अंदर फ्लूइड जो है कम ज़्यादा होता रहता है। जब ट्रैक्यूलर फ्लूइड जो है ज़्यादा होता है, जब वो इनएक्टिव होता है और जब वो कम होता है तो वो ज़्यादा एक्टिव होता है, तब उसके अंदर फ्लूइड जो है वो कम हो जाता है। ट्रैकियल जो है वो सेल के अंदर पेनिट्रेट करती है और ये माइटोकॉन्ड्रिया से डायरेक्ट कनेक्ट रहती है और वहाँ पर ये ऑक्सीजन को सप्लाई करती है। क्योंकि इनमें श्वसन वर्णक या रेस्पिरेटरी पिगमेंट नहीं होता है तो ऑक्सीजन सीधा जो है वो कोशिका को ट्रांसफ़र कर देती है। तो इस तरह से इसके अंदर जो इसका श्वसन तंत्र जो होता है उसके तीन मुख्य भाग होते हैं। एक स्टिग्मा या स्पाइरिकल्स होते हैं, ट्रैकिया होती है और ट्रैक्यूल्स होते हैं। आज के लिए हम इतना ही पढ़ेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम आगे का पार्ट पढ़ेंगे। Thank you.